AC induction motor में बहुत सी एप्लीकेशन में हमको मोटर में स्टॉप करना या फिर उसमें ब्रेकिंग की आवश्यकता होती है, क्योंकि टाइम पे अगर ब्रेकिंग नहीं होगा तो उसमें बहुत सी प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए हमको मशीन की एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग उसको ब्रेक करना या स्टॉप करने की ज़रूरत होती है। एसी induction motor में हम VFD का यूज़ करके उसकी ब्रेकिंग की स्पीड को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों 5 ऐसे मेथड होते हैं जिनका यूज़ करके हम एसी induction motor को उसकी एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग हम ब्रेक कर सकते हैं या स्टॉप कर सकते हैं। ये 5 मेथड, पहला इसमें होता है कोस्ट टू स्टॉप, दूसरा होता है रैम टू स्टॉप, इसमें जो थर्ड होता है regeneration braking, इसके अलावा आता है dynamic braking और फिफ्थ नंबर का आता है डीसी इंजेक्शन ब्रेकिंग। अब हम इनके बारे में एक एक करके जान लेते हैं कि ये सब मेथड कौन कौन से होते हैं। पहला होता है coast to stop. Coast to stop method में हम किसी भी मोटर को एक नॉर्मल पुश बटन से स्टॉप कर देते हैं और जैसे ही VFD stop होती है तो इसमें फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज दोनों ही जीरो हो जाता है और इसके बाद मोटर उसके लोड के अकॉर्डिंग स्टॉप हो जाती है। ये जो मेथड होता है एक नॉर्मल मेथड होता है, इसमें मोटर ऑटोमेटिकली उसके लोड के अकॉर्डिंग स्टॉप हो जाती है। लेकिन जो सेकंड मेथड आता है वो कहलाता है ramp to stop. Ramp to stop method का प्रयोग हम उस बहुत सी मोटरों में उनके एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग करते हैं और ये रैंप के टू स्टॉप में ख़ास तौर से जब किसी मोटर को स्टॉप किया जाता है तो उसका जो रैंप डाउन टाइम होता है उसको हम सेट करते हैं और रैंप डाउन टाइम के अकॉर्डिंग ही मोटर स्टॉप होती है। अगर रैंप डाउन टाइम उसके लोड पर डिपेंड करता है, अगर किसी भी मोटर का लोड अगर ज़्यादा है तो उसके रैंप डाउन टाइम को बढ़ाना पड़ेगा। उसका रीज़न ये होता है अगर हम रैंप डाउन टाइम को कम रखेंगे तो उसमें रीजनरेशन वोल्टेज जनरेट होगा और रीजनरेशन वोल्टेज जनरेट होने के कारण उसमें बहुत सी प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे ओवर वोल्टेज का। जब रीजनरेशन वोल्टेज है इसलिए हम इसको रैंप डाउन टाइम को बढ़ा देते हैं जिससे कि रीजनरेशन वोल्टेज ना जनरेट हो। इसके अलावा जिस मोटर का लोड कम होता है वहाँ पे रैंप डाउन टाइम को कम रखा जाता है। अब हम बात करते हैं regenerative braking के बारे में। रीजनरेशन ब्रेकिंग क्या होता है? जब मोटर की स्पीड VFD से ज़्यादा हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में मोटर एज ए रीजनरेटर या जनरेटर की तरह वर्क करने लगती है। इसमें काइनेटिक एनर्जी इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, जिसके कारण जो वोल्टेज जनरेट होता है या जो एनर्जी जनरेट होती है वो डीसी लिंक कैपेसिटर सर्किट में चली जाती है, जिससे कि ओवर वोल्टेज का फॉल्ट आता है, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में इसके बारे में बताया था। और इस टाइप का वोल्टेज अगर कंटिन्यू डीसी लिंक और डीसी लिंक कैपेसिटर सर्किट में आएगा तो इसमें कोई फॉल्ट भी आ सकता है और इसके अलावा इसमें कोई डैमेज भी हो सकता है। इसलिए इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे फ्रंट एंड एक्टिव रेक्टिफायर का यूज किया जाता है, जो कि डीसी लिंक वोल्टेज को दोबारा कन्वर्ट करके एसी इनपुट सप्लाई में भेज देता है। इस प्रकार इसको रीयूज किया जा सकता है। इस प्रकार ये जो सिस्टम होता है ये regenerative braking में यूज किया जाता है और इस प्रकार का रीजनरेटिंग सिस्टम का यूज आजकल ईवी व्हीकल्स या इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में सबसे ज़्यादा किया जा रहा है, जहाँ पे रीजनरेटिंग ब्रेकिंग का यूज करके उसकी जो बैटरीज होती है उसमें चार्जिंग में यूटिलाइज किया जाता है। इस प्रकार regenerative braking system work करता है। अब हम बात करते हैं dynamic braking के बारे में। रीजनरेटर में जो एनर्जी डेवलप होती है उसको हम दोबारा ब्रेकिंग के लिए मेन सप्लाई में यूज़ कर लेते हैं, लेकिन जब dynamic braking की बात आती है तो वहाँ पे हम इसमें कैपेसिटर सर्किट के पैरेलल में आईजीबीटी और डायनेमिक ब्रेकर को कनेक्ट करते हैं और इसमें कुछ पैरामीटर को सेट करते हैं। और जब डीसी लिंक में वोल्टेज अपने थ्रेशोल्ड वैल्यू या जो सेटिंग वैल्यू है उससे ज़्यादा पहुंच जाता है तो इसमें आईजीबीटी ऑन हो जाता है। आईजीबीटी जैसे ही ऑन होता है तो ब्रेकिंग रेजिस्टेंस को ये सर्किट में ले लेता है और जो वोल्टेज डेवलप होता है वो इसके रेजिस्टेंस में हीट के रूप में डिसिपेट हो जाता है या ड्रॉप हो जाता है। इस प्रकार के मेथड में dynamic braking रेजिस्टेंस का यूज किया जाता है। इसके अलावा जो अगला है वो है DC injection braking system. DC injection braking system में जब इसकी सप्लाई को हम कट करते हैं या फिर जब हम स्टॉप करते हैं तो इसके बाद हम मोटर के स्टेटर में डीसी वोल्टेज को अप्लाई कर देते हैं, जिससे मोटर स्टॉप हो जाती है। तो ये जो सिस्टम कहलाता है डीसी इंजेक्शन सिस्टम कहलाता है। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हमने मोटर में कितने प्रकार की ब्रेकिंग यूज की जाती है उसके बारे में डिस्कस किया। आने वाले वीडियो में हम और भी टॉपिक्स पे डिस्कस करेंगे और मेरे वीडियो से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।